फिल्म क्रिटिक्स की माने तो फिल्म बजरंगी भायजान सलमान के करियर की सबसे खुबसूरत फिल्म है लेकिन डारेक्टर कबीर खान की ये खुबसूरत फिल्म उस वक्त विवादों में आ गई थी जब एक पाकिस्तानी कबवाली गायक अमजद साबरी ने आरोप लगाया था कि उनके पिका के द्वारा गाई गई कबवाली भर दो जोली मेरी को बिना उनकी मंजूरी के फिल्मे शामिल किया गया है इसको लेकर काफी खबरे आएं सुने मैं आया था कि अमजद ने तो कानून की पनहा में जाने का भी मन बना लिया था लेकिन जब मीदिया ने सल्मान से इस बारे में पूझा तो सल्मान ने कहा ये कवाली बहुत प्रचलित कवाली है इस पर किसी का कॉपी राइट नहीं है हार कोई इसे अपनी अपनी तरह से गुनकुनाता है और हमने भी इसे अपनी तरह से पेश किया है लेकिन हम अगर किसी को इससे प्रॉब्लम है तो हम उसे भी नाराज नहीं करेंगे और प्रॉब्लम को सॉल्व करने का प्रयास किया जाएगा